सबका आज की इस धमाकेदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Titan club versus Ankur Jyoti club cricket match के dream11 team prediction के बारे में। सो बेस्ट विनिंग टीम आपको बना के देने वाला हूँ, pitch रिपोर्ट बताने वाला हूँ, साथ ही कैप्टन एंड वाइस कैप्टन कैसे बनाना है, कितने ऑलराउंडर आपको अपनी टीम में लेने हैं, कितने गेंदबाज लेने हैं, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो की। सो, जैसा कि आप देख रहे हो Pride Cup T20 cricket tournament चल रहा है 2023 का चौदहवां match है ये इस सीरीज का, जहां पे Titan club versus Ankur Jyoti club का match होने वाला है। अमिंगाउन क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी में ये match जो है खेला जाने वाला है। सो match की जानकारी मैं आपको बता दूं, Titan club versus Ankur Jyoti club match number 14 आज 17 नवंबर 2023 को बारह बज के तीस मिनट पे ये match खेला जाएगा अमीनगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी में। match के पूर्व अवलोकन की बात करें तो देखिए टाइटन क्लब ने इस श्रृंखला में चार match खेले और वे फिलहाल अंक तालिका में आठवें स्थान पर है, जबकि अंकुर ज्योति क्लब ने श्रृंखला में दो match खेले और वे वर्तमान में अंक तालिका में पांचवें स्थान पर है। बात करें pitch रिपोर्ट की तो आप देख सकते हैं अमीनगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी में ट्रैक काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिल सकती है। पिछले 12 मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर एक रन है। अमीनगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी में pitch काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही अच्छी मदद मिलती है। मैदान तेज गेंदबाज और स्पिन गेंदबाज दोनों के लिए समान रूप से अनुकूल है। बात करें बल्लेबाज विकेट कीपर की तो पहला है वेदांत पांडे, तीन मैचों में 116 रन बना चुके हैं। दूसरा है अमन सिंह, इन्होंने तीन मैचों में सत्तावन रन बनाए। बात करें दो गेंदबाजों की तो पहला है विशाल रुद्र पॉल, इन्होंने तीन मैचों में चार रन बनाए और पांच विकेट लिए। लास्ट match में इन्होंने चार विकेट लिए, सो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बन जाते हैं। इस match के लिए ये एक ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं। दूसरा गेंदबाज है विक्रम राय, तीन मैचों में चौंतीस रन बना चुके हैं। बात करें ऑलराउंडर खिलाड़ियों की तो पहला है बिपानकर भट्टाचार्जी, सो इन्होंने तीन मैचों में बाईस रन बनाए, एक विकेट लिया। दूसरा है डेबोजिट मोहंता, इन्होंने तीन मैचों में तीस रन बनाए। बात करें यहाँ पे कप्तान और उपकप्तान की, सो देखिए कप्तान के तौर पे आपको वेदांत पांडे को लेना है, तीन मैचों में 116 रन बना चुके हैं। उप कप्तान की बात करें तो विश्व रुद्र पॉल को ले सकते हैं, लास्ट match में चार विकेट इन्होंने निकाले हैं। बात करें दोनों टीमों के स्क्वाड की तो आप देखिए टाइटन क्लब का squad and Ankur Jyoti club का स्क्वाड आपके सामने अवेलेबल है।
बात करें फैंटेसी टीम सुझाव की, तो देखिए विकेट कीपर के तौर पे अमन सिंह एंड विजित दास को आपको अपनी टीम में लेना है। बल्लेबाज के तौर पे वेदांत पांडे, वसील वसीम साहिल सेकिया, मानस गोगई को अपनी टीम में लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे दीपांकर भट्टाचार्जी एंड प्रहलाद गयान को अपनी टीम में लेना है। गेंदबाज के तौर पे विशाल रुद्र पॉल, विक्रम राय, दीपनाथ, तुषार कांजी रॉय को अपनी टीम में लेना है। कप्तान आप वेदांत पांडे को बना सकते हो, उप कप्तान आपको विक्रम राय को बनाना है। सो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, राइट। तो आगे आने वाले समय में हर एक छोटे बड़े फैंटेसी match का अपडेट आपको इसी चैनल पे मिलने वाला है, इसलिए कोई भी वीडियो मिस आउट ना हो, इस वजह से आपको जो है बेल आइकन को प्रेस करके रखना है। Thanks for watching.